वर्किंग ओफ ट्रायक जो इसकी वर्किंग है वो फोर मोड में वर्क करती हैं सबसे पहले जैसे कि हम जानती हैं यह टोटल सिक्स लेर्ज होती हैं P1, N1, P2, N2, N3, N4 टोटल सिक्स लियर्ज एक दूसरे में डॉब्ड होती हैं और ठी टर्मिनल्स होते हैं दो में टर्मिनल्स होते हैं M1, M2, N 62 और एक गेट होता है यहां में टर्मिनल्स लिए गए हैं जब यह first क्या होता है जब इसका वर्क कर वाथे हैं जब में टलमिनल quarterback और गेट को creative polarity Provider करें लेकिन में टलम वन को negative polarity प्रवाइड करें यानि MT2 और gate को हमने positive provide कि हर MT1 को negative battery से connect किया है तो उस time पे जो current flow होगा P1, N1, P2, P2 और N2 जो ये P1, N1 और P2, N2 इस time पे forward bias होगे और इस time पे N1 और P2 block state में होगा और इस time पे जो triac है उसको positively biased बोलेंगे इसमें क्या होता है? gate positive होता है with respect to MT1 forward bias junction होता है जो हमारा P2, N2 का होता है और P1, N1 का होता है और इसका जो breakdown होता है वो normal SCR की तरह ही होता है next mode है हमारा M, जब हमारा main terminal 2 और main terminal 1 को हम positive battery से positive supply provide करें और gate को negative supply provide करें इस condition में work वो first वाले mode की तरह ही करेगा लेकिन क्या होगा? कि इस time पे जो हमारी conduction होगी वो P1 और N1 और P2 और N3 के बीच में होगी पहले क्या हो रहा था? P2 और N2 के बीच में हो रही थी अब P2 और N3 के बीच में conduction होगी और P1, N1 forward bias रहेगा और P2 और N3 forward bias रहेगा इस तरह से यह conduct करता है इसका third mode जिस में MT2 और gate यानि main terminal 2 को और gate को negative supply प्रवाइड की जाती है लेकिन MT1 को positive supply प्रवाइड की जाती है इस time पे हमारा जो flow है वो reverse हो जाएगा P2, N1 conduct करेंगे और P1 और N4 conduct करेंगे N1 और P1 इस तरह में blocking state में रहेंगे और इस time पे try को कहेंगे negatively biased इस तरह से यह conduct करते हैं इसका fourth mode last mode जिसमें की main terminal first and second negative polarity provide की गई है इसकी working third mode की तरह ही work करेगी लेकिन क्या होगा इस time पे conduction N2 और P2 में होगी और N1 और P1 में होगी इस तरह से यह दोनों direction bi-directional में work करते हैं और यह है हमाई try keep working